Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh Uttar Pradesh. दोस्तों, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में से इकतीस हजार दो सौ सतहत्तर शिक्षकों की दिनांक 14 अक्टूबर 2020 से 15 अक्टूबर 2020 तक उत्तर प्रदेश के 75 जनपदों में दोस्तों काउंसलिंग की प्रक्रिया चल रही है। ये दृश्य जो आप देख रहे हैं जनपद प्रतापगढ़ में दूर दूर से आए जो हमारे शिक्षक भाई बहन हैं, जो शिक्षक होने जा रहे हैं वो काउंसलिंग में प्रतिभाग करने को आतुर भावी शिक्षक हैं। आप देख सकते हैं कि दीवालों पे अपने नाम ढूंढ रहे हैं, किस काउंटर पे जाना है उसे देख रहे हैं, कौन-कौन सी चीज़ें उन्हें लगाना है, यानी कि कितने फ़ोटो लेके जाने हैं। आवेदन पत्र के साथ-साथ शपथ पत्र के अलावा कौन-कौन से दस्तावेज उन्हें लगाने हैं, कितनी प्रति में स्वहस्ताक्षरित शैक्षिक अभिलेखों की प्रति देना है। तो दोस्तों ये जिज्ञासा है, ये कौतूहल है और एक नई ज़िंदगी जीने की तमन्ना है। पूरा का पूरा बेसिक शिक्षा परिवार भी दोस्तों उनकी इस तमन्ना को पूरा करने के लिए पूरा दोस्तों जी तोड़ लगा हुआ है। आज जनपद प्रतापगढ़ में इसी प्रक्रिया के तहत दोस्तों हर एक टेबल पे युद्ध स्तर पे काउंसलिंग की प्रक्रिया चली, सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो किया गया। अन्य जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय प्रतापगढ़ श्री अशोक कुमार सिंह के माध्यम से हर एक कैंडिडेट के लिए पूरा का पूरा जो राजकीय इंटर कॉलेज प्रतापगढ़ का परिसर है अभ्यर्थियों और उनके अभिभावकों से दोस्तों भरा रहा। सभी के लिए जलपान की व्यवस्था, भोजन की व्यवस्था भी माननीय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय के माध्यम से दोस्तों की गई। बहुत ही खुशनुमा माहौल में सबकी परेशानियों को मद्देनज़र रखते हुए काउंसलिंग की प्रोसेस हुई। अब आपके जहन में ये प्रश्न आ रहा है कि 14 और 15 को ये जो काउंसलिंग की प्रक्रिया हो जाएगी तो क्या हमें नियुक्ति पत्र मिलेगा? जी हाँ दोस्तों, इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर शिक्षकों को पूरे प्रदेश में नियुक्ति पत्र निर्गत होना है। इस संबंध में हमारे बेसिक शिक्षा की अपर मुख्य सचिव श्रीमती रेणुका कुमार ने आदेश भी जारी कर दिया है। आते हैं दोस्तों आदेश के आलोक में ये देखते हैं कि नियुक्ति पत्र निर्गत करने की पूरी की पूरी प्रक्रिया क्या होगी।
दोस्तों, ये लेटर आप देख सकते हैं, नियुक्ति पत्र वितरण समारोह होगा और ये सर्वोच्च प्राथमिकता के तौर पे इसे होना है। पत्र की संख्या आप देख सकते हैं one three zero five oblique sixty eight dash five dash two zero two zero. प्रेषक श्रीमती रेणुका कुमार, अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन, सेवा में समस्त मंडलायुक्त उत्तर प्रदेश, दूसरे नंबर पे समस्त जिला अधिकारी उत्तर प्रदेश। बेसिक शिक्षा अनुभाग पाँच, लखनऊ, दिनांक तेरह अक्टूबर 2020। विषय क्या है? मान, माननीय उच्चतम न्यायालय के आदेश के अनुपालन में उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में उनहत्तर हजार पदों के सापेक्ष इकतीस हजार दो सौ सतहत्तर चयनित सहायक अध्यापकों को नियुक्ति पत्र दिनांक 16 अक्टूबर को वितरण किए जाने के संबंध में। महोदय, उपर्युक्त विषय के संबंध में आपका ध्यान आकृष्ट कराते हुए अवगत कराना है कि उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में उनहत्तर हजार पदों के सापेक्ष माननीय उच्चतम न्यायालय के निर्णय के अनुपालन एवं माननीय निर्वाचन आयोग से अनापत्ति प्रमाण पत्र, यानी इस समय दोस्तों इलेक्शन का भी प्रोसीडिंग्स उत्तर प्रदेश में आगाज हो चुका है, चूँकि पंचायतों के इलेक्शन होने हैं, इसलिए निर्वाचन आयोग से अनापत्ति प्राप्त कर इकतीस हजार दो सौ सतहत्तर सफल सहायक अध्यापकों की सूची प्रकाशित की गई है तथा काउंसलिंग के पश्चात नियुक्ति पत्र वितरण की कार्रवाई दिनांक 16 अक्टूबर 2020 को ही की जानी है। माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा दिनांक 16 अक्टूबर 2020 को अपराह्न एक बजे पाँच कालिदास मार्ग स्थित सभा कक्ष में पाँच सफल अभ्यर्थियों को अपने कर कमलों द्वारा नियुक्ति पत्र का वितरण किया जाएगा। समस्त पचहत्तर जनपद एनआईसी के माध्यम से जुड़े रहेंगे, जहां पर प्रत्येक जनपद के पाँच सफल अभ्यर्थी संबंधित जनपद के माननीय प्रभारी मंत्री जी एवं माननीय सांसदगण व माननीय विधायकगण उपस्थित रहेंगे। माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा समस्त जनपदों को संबोधित भी किया जाएगा तथा कुछ जनपदों के सफल अभ्यर्थियों से संवाद भी किया जाएगा। इस संबंध में अभ्यर्थियों का चयन कर संपूर्ण तैयारियां ससमय कर ली जाएं। माननीय मुख्यमंत्री जी के कार्यक्रम के पश्चात जनपदों के माननीय प्रभारी मंत्रीगण तथा माननीय जनप्रतिनिधिगण द्वारा उपयुक्त स्थल पर समस्त सफल अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र वितरण किया जाएगा। उपयुक्त स्थलों का निर्धारण जनपद के जिलाधिकारियों द्वारा किया जाएगा। ये सफल अभ्यर्थियों की संख्या अधिक है तो संबंधित जनपद में एक से अधिक उपयुक्त स्थल का निर्धारण किया जा सकता है। नियुक्ति पत्र वितरण के समय कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित किया जाए। साथ ही उचित दूरी तथा मास्क के प्रयोग का अनुपालन भी अनिवार्य रूप से सुनिश्चित किया जाए। तीसरा बिंदु है, प्रत्येक जनपद के समस्त सफल अभ्यर्थियों को कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए नियुक्ति पत्र दिनांक 16 अक्टूबर को अनिवार्य रूप से वितरित कर दिया जाए। संबंधित जनपदों के जिलाधिकारियों द्वारा जनपद के प्रभारी माननीय मंत्रीगण, माननीय जनप्रतिनिधिगण को संपूर्ण कार्यक्रम की सूचना अपने स्तर से समयांतर्गत दी जाएगी ताकि उनकी उपस्थिति सुलभ हो सके। इस संबंध में मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि उक्त प्रस्तरों में दिए गए निर्देशों का अनुपालन सुनिश्चित करने का कष्ट करें। भवदीया श्रीमती रेणुका कुमार, अपर मुख्य सचिव। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि ये लेटर प्रेषित हुआ है। नीचे से अगर हम शुरू करें तो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश, वरिष्ठ तकनीकी निदेशक राष्ट्रीय सूचना केंद्र एनआईसी लखनऊ, सचिव बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज उत्तर प्रदेश, निजी सचिव माननीय मंत्री स्वतंत्र प्रभार बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश शासन, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक पुलिस अधीक्षक समस्त जनपद उत्तर प्रदेश, निदेशक बेसिक शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ, महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ, मुख्य स्टाफ ऑफिसर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन, अपर मुख्य सचिव मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश शासन और अंत में अपर मुख्य सचिव गृह विभाग उत्तर प्रदेश शासन को सूचना एवं आवश्यक कार्रवाई हेतु प्रेषित ये हुआ है पत्र। आज्ञा से मनीष कुमार वर्मा विशेष सचिव। तो दोस्तों, ये पत्र पर्याप्त है इस जानकारी के लिए कि 16 अक्टूबर 2020 वो बहुप्रतीक्षित समय जिस पे हर एक अभ्यर्थी उस दिन की प्रतीक्षा कर रहा था कि कब उसे नियुक्ति पत्र मिलेगा और वो प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक के पद को सुशोभित करेगा। दोस्तों, वो घड़ी बहुत ही नज़दीक है और आपका जो इंतज़ार है, आपकी बेसब्री वो फिनिश होने वाली है। अभी से ही आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, चैनल पे कमेंट करना। लेकिन अगर आप DC TRAINING Pratapgarh उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.